खुझ से जीतने वालों को मेरा सलाम दोस्तों नियूरो साइंटिस्ट मैथ्यू ओकर कहते हैं कि अगर नींद कोई सप्लिमेंट या दवाई होती तो हर स्पोर्ट्स में बैन होती ये सुनकर आपको अटपटा लग रहा होगा लेकिन इस कूट में नींद की एहमी अच्छपी है अच्छी नींद से शरीर में ग्रोथ होर्मोन और टेस्टिस्टरॉन बढ़ते हैं खुन में अमीनो एसिट की मात्रा बहतर होती है जिससे मसल्स बड़ी और ताकतवर होती है अच्छी नींद आपकी अलर्टनेस, क्रियेटिविटी और मूड बहतर करती है मैथिव ओकर कहते हैं कि अच्छी नींद आपके शरीर और मन को स्वाभाविक रूप से वो सारे एड्वांटेज देती है जो शायद सप्लिमेंट या ड्रग्स भी नहीं दे सकते यानि हम स्टूडेंट्स और प्रोफेशनल्स सच में जाहें तो नाइट रूटीन में छोटे मूटे बदलाव करके अपनी नींद बहतर करके दिन भर का अलर्टनेस और फोकस बहतर कर सकते हैं नींद की एहमियत को लेकर आयरवेद एक कदम और गहराई में जाते हैं आयरवेद कहते हैं कि हम सब अपने जीवन में संतुलन, संतुष्टी और परपस चाहते हैं और ये सब तब तक प्राप्त नहीं होंगे जब तक हम शारिक और मानसिक रूप से रिलैक्स्ट और ताचगी महसूस नहीं करेंगे आयरवेद के एनुसार, अच्छी और गहरी नींद हमें इस तरह से तयार करती है कि हम किसी भी तरह के मानसिक, शारिक और एमोशनल चैलेंजिस को स्थिरता से निपट सकें ये सब हम करेंगे कैसे, हमारी स्लीप स्ट्राटेजी क्या होगी, एक अच्छा नाइट रूटीन कैसा होता है, बहतरी नाइट रूटीन बनाने के लिए हमारे पास फ्री टूल्स क्या है, ये सब कुछ इस वीडियो में चर्चा करेंगे सबसे पहले sleep strategy यानि अच्छी नीन का क्या मतलब होता है तीन चीज़ें अच्छी नीन में बहुत मायनी रखती है quality, quantity और consistency quality मतलब आप आसानी से गहरी नीन सो और तरू ताजा जागो quantity मतलब आप तेड़ घंटे यानि 90 मिनिट की multiple cycle में 7 से 9 घंटा सोते हो side note, लोग कहते हैं कि आप 4-5 घंटे भी सो सकते हो लेकिन मैं खुद 6,5-7 घंटे सो कर अच्छा महसूस करता हूँ इसलिए इससे कम समय में आपको recommend नहीं कर सकता और consistency, आप हफते के 7 तिन एक ही समय पर सोते और जागते हो consistency क्यों? research में देखा गया कि हमारी internal clock पिछले 3 दिनों के जागने के समय को record करती है और इनके average समय पर शरीर को जगाती है यानि अगर आप हर दिन अलग-अलग समय पर उठेंगे हर दिन कम या जादा सोएंगे तो शरीर और दिमाग हमेशा confused रहेगा कि कब उठना है इसलिए आप कम से कम हफते के 5-6 दिन सोने और उठने का समय और मात्रा consistent रखो quality में point था 90 मिनिट की रेम साइकल में सोईए हम लोग 80-90 मिनिट की रेम साइकल में सोते हैं यानि हर 80-90 मिनिट में हम हलकी से बहुत कहरी नीन की साइकल में जाते हैं जब हमें साइकल के अंत में उठते हैं तो बहुत ताजगी महसूस होती है लेकिन चैलेंज ये है कि हर किसी की रेम साइकल फिक्स नहीं होती इसलिए आप 6-6 गंटे के बाद उठो अगर आप फ्रेश महसूस नहीं करते सर घूंता है तो अगले दिन के लिए उठने का समय 10 मिनिट से बढ़ाओ 3-4 दिन में आपको पता चल जाएगा कि exactly आपको कितना सोनी की जरूरत है अच्छी नीन में टाइमिंग भी बहुत माइने रखती है आयरवेद के हिसाब से धवात की साइकल 2-6 बजे की होती है कफ की 6-10 बजे की और पित्ती की 10-2 बजे तक रहती है कफ साइकल में मन थोड़ा शांत रहता है और आलस भी अना शुरू होता है इसलिए जहां तक हो सके 10 बजे से पहले सोने जाईए अगर कफ की साइकल यानि 10 बजे का समय छूट जाए तो बाद में पित्ती की साइकल में सोना थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि इस समय मन एक्टिव होना शुरू हो जाता है अब करते हैं फ्री टूल्स की बात इस पर मज़ेदार रिसर्च देखिए 20-20 लोगों के 3 गुरूप बनाये गए पहले गुरूप को जल्दी सुलाने के लिए नीन की दवा दी गई तूसरे गुरूप को सोने के लिए 5 मिनिट जर्नलिंग करने बोला गया तीसरे गुरूप को साधरन रूप से सोने बोला गया रिसर्च में पाया गया कि तीसे ग्रुप के लोगों को सोने में करीबन 25 मिनिट लगे पहले ग्रुप में जिन लोगों ने दवाई ली थी उन्हें सोने में 15 मिनिट लगे और दूसरा ग्रुप जिन होने जर्णल राइटिंग की थी उनको भी सोने में 15 मिनिट लगे यानि जर्णल लिखना इतना असरकारक है कि आपको उतनी ही जल्दी नीन दाती है जितना दवाई लेकर सोने में आती है रिसर्च में देखा गया कि आप जर्णल में क्या लिखते हूँ वो भी माइने रखता है जिन लोगों ने 5 मिनिट के जर्णल में अगले दिन की टू-डू लिस्ट लिखी उनको सबसे ज़्यादा फाइदा हुआ ऐसा क्यों? क्योंकि हमारा दिमाग अधूरे काम और अधूरी चीज़ों को याद रखता है जब हम ये सब पेपर पर लिख लेते हैं तो दिमाग को शांती मिलती है और चल्दी नीन दाती है इसलिए सोने से पहले अच्छी नीन दाने का आपके पास पहला फ्री टूल है 5 मिनिट टू-डू लिस्ट टू-डू लिस्ट में चिंता या धूरे काम के आगे एक्शन या स्टेप्स लिखिए जरूरत हो तो रिमाइंडर या अलाम लगाईए जिससे आप अपने मन को आराम दे सको और शांती से सो सको दूसरा फ्री टूल जानने के लिए साइकलोजी में एक शब्द समझिए जो कहता है कि सोते समय आपको जिस तरह के विचार आते है उस तरह की आपकी नीन की क्वालिटी होती है स्टेडी ये बात साबित करती है कि जिन की नियूरोटिक परस्टेलिटी होती है यानि जो लोग चिंता, गुसा, तनाव और डिप्रेशन से ग्रसित होते हैं उन्हें सोने में दिक्कत आती है और नीन भी कच्ची रहती है इस परेशानी से कैसे निप्टे इस पर भी एक इंट्रेस्टिंग रिसर्च है 2009 में 401 लोगों पर की गई स्टडी में देखा गया कि आपकी जैसी भी परस्टेलिटी हो राट में gratitude journal लिखने से लोगों को 20% अच्छी नीन आई और लोगों को नीन के हर पहलू में फायदा हुआ gratitude में लोगों ने दिन में जो भी अच्छा हुआ या उनके जीवन में जो लोग है उनके प्रती धन्यवाद व्यक्त किया यानि चैन से और जल्दी सोने के लिए हमारे पास दो free tools है 5-minute do-do list और दूसरा gratitude writing तीसरा free tool है दूपते सूरज देखो एंडू हुबरमेन कहते हैं कि दूपते सूरज का प्रकाश आपके दिमाग को मैसेज देता है कि सोने का समय नजदीख है और रात में blue light के बावजूद melatonin का production बढ़ाता है इसके साथ साथ सूबए उठकर सूरज की रोशनी में 10 मिनिट बिताने से alertness और sleep की cycle सही समय पर आती है यह हम morning routine के वीडियो में detail में देख चुके हैं अगला free tool जो आपकी नीम की timing और दिन की quality बहतर कर देगा उठने के 30 मिनिट के अंदर exercise करें जब आप सुबए जागने के 30 मिनिट के अंदर अंदर 20 से 25 मिनिट के लिए exercise करते हो तो शरीर की internal clock इस तरह से set हो जाती है यह आप बिना alarm के जागने लगते हो अगला free tool है hot showers हमारी alertness और neemd हमारे core temperature से जुड़ी हुई है core temperature गिरने से हमें नीद आती है और बढ़ने से alertness बढ़ जाती है रात को गरम पानी से नहाने पर शरीर का तापमान बढ़ता है जिसे balance करने के लिए शरीर का core temperature जल्दी से गिरता है इसलिए करम पानी से नहाने के बाद शरीर और दिमाग रिलेक्स हो जाता है जिस कारण हमें अच्छी नीन आती है जिस दिन आपको चिंता जादा हो रही हो आप परिशान हो उस दिन आप करम पानी से नहाकर अंतर देख सकते हैं अगला free tool जो आप गहरी नींद के लिए इस्तिमाल कर सकते हैं वो है नारियल तेल मालिश शरीर और मन को शांत करने के लिए आयरुएध में तेल मालिश को बहुत उपयोगी माना गया है आप कान, सर और पैरों के तलवों पर नारियल तेल से 5 मिनिट में मालिश कर लीजिए ऐसा करने से आप बहुत रिलेक्स महसूस करेंगे और गहरी नींद आईगी अगला free tool है 20 मिनिट रीडिंग ब्लू लाइट और एलेक्रोनिक से बचिए और पढ़ने के लिए बायोग्रेफी या फिक्शन पर किताब पढ़िए इस बात का ध्यान रखें कि किताब में नेगिटिव और उत्तेजित करने वाली बाते ना हो अगला free tool है योग निद्रा और एनेस्टियार अगर रात में आपकी नीम पूरी तरह खुल जाती है और आपको दोबारा सोने में दिक्कत आती है तो आप योग निद्रा या एनेस्टियार सुनकर गहरी नीम सो सकते हो योट्यूब पर पहले से ही वीडियो सेफ करके रख लीजिए जिससे आपको रात में ब्राउज न करना पड़े अगला फ्री टूल है काम खत्म करने के बाद स्ट्रेचिंग शाम को स्ट्रेचिंग करने से या योग करने से आपका मन शान्त होता है तिमाग और शरीर में एनरजी बढ़ती है लेकिन इसे करने के लिए विल पावर लगती है क्योंकि काम खतम होते ही हम ब्रेक लेते हैं और फोन उठा लेते हैं इसलिए ये टूल फ्री होते हुए भी फ्री नहीं है अब बात करते हैं उन चीजों को जो आपको अवाइड करनी चाहिए सोने से एक घंटे पहले पानी पीना बंद कर दीजिए क्या आपको पता है आप पानी पीकर अपनी अलर्टनेस को कंट्रोल कर सकते हो एंडू उबर्मन कहते हैं कि अलर्ट होना है तो पानी पीओ और सोना है तो ब्लैडर खाली करो जब आप ज्यादा पानी पीकर सोते हैं तो आपको दो नुकसान होते हैं पहला कि आपको बातरूम जाने के लिए बीज नीम में उखना पड़ता है और दूसरा बड़ा नुकसान ज्यादा पानी पीने से ब्लैडर भर जाता है और किटनी इस पानी को फिल्टर करना शुरू कर देती है यानि भरे ब्लैटर के कारण शरीर ज्यादा अलर्ट हो जाता है जिस कारण आपको गहरी मीन नहीं आती आपको क्या करना चाहिए आप शाम को अच्छे से पानी पीजिए और गहरी मीन के लिए सोने से एक घंटा पहले आप जादा से जादा एक ग्लास पानी पी सकते हैं वो भी सिप कर करके अगली बात है डिनर उसी तरह सोने के 2-3 घंटे पहले रात का हलका डिनर करिए जिससे सोने से पहले खाना पेट से खिसक कर आतों तक चला जाए आपको acidity ना हो और digestion का बड़ा हिस्सा आपके लेटने से पहले पूरा हो जाए और आपको गेहरी नींद आए दोस्तो नाइट रूटीन को follow करना कठिन है क्यों? मॉर्निंग रूटीन शुरू करना आसान होता है क्योंकि आपको पता चलता है कि सुबह नीम खुल गई अब रूटीन शुरू करना है पर नाइट रूटीन के साथ दिक्कत यह है कि इसको शुरू करने का कोई natural reminder नहीं है इसलिए सोने के समय से एक घंटा पहले का अलाम सेट करें और नाइट रूटीन शुरू करें दोस्तो इस वीडियो में हमने quality, consistency से लेकर हमने 9 free tools लेखे जो आपके नीम को जल्दी लाएंगे, गहरा बनाएंगे और consistent रखेंगे अब समरी में एक आदर्श नाइट रूटीन देखने है पॉइंट नमबर वन, नाइट रूटीन शुरू करने के लिए सोने से एक घंटे पहले का अलाम लगा के रखिए पॉइंट नमबर टू, कोशिश करें कि अलाम बजने पर आप एक गलास पानी सिप करके पिएं पॉइंट नमबर थरी, उसके बाद नहाएं या अच्छे से मुहा धो लीजिए पॉइंट नमबर फोर, फिर सर, कान और तलूओं पर तेल की मालिश करें पॉइंट नमबर फाइड, पीस मिनिट के लिए किताब पड़ें पॉइंट नमबर सिक्स, पाँच मिनिट के लिए टू-डू लिस लिखें उसके बाद, आज मैंने क्या अच्छा काम किया, उसमें ये भी जोड़ सकते हैं पॉइंट नमबर सेविन, आखिर में ग्रेटिट्यू जर्नल लिखें आज जो भी अच्छा हुआ और लोगों के प्रती धन्यवाद व्यक्त करें इसके बाद, शांती से सोने जाएं पॉइंट नमबर 8, अगले दिन सुबह उठकर 30 मिनिट के अंदर एक्सरसाइज जरूर करें ऐसा नाइट रूटीन फॉलो करने पर आपकी नीन गहरी, लंबी और अराम डायक होगी जिससे आपकी अलर्टनेस, हूड, फोकस बढ़ेगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, तो बूरियत और डिस्ट्रैक्शन को जीतने के लिए अभ्यास कैसे करते हैं इस पर अगला वीडियो और तीन प्रैक्टिकल टिप शरूर देखिए और याद रखिए, आपके समय से कोई वीडियो, कोई आप, कोई न्यूस किंती नहीं है मैं काम के किस से लाता रहूंगा हिम्मत, हरकत, हुश्यारी हम जीतेंगे